हेलो दोस्तों, नमस्कार। ऑनलाइन बायोलॉजी क्लास में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो भाग छः में हमने परागकण की संरचना के बारे में अध्ययन किया, जिसके अंतर्गत हमने परागकण के बारे में यह बताया कि परागकण एक गोल संरचना होती है और यह एक केंद्र की होती है और एक कोष की होती है और यह दोहरी भित्ति से घिरी होती है। बाहरी भित्ति को हम इक्जाइन या बाह्यचोल कहते हैं और आंतरिक भित्ति को इंटाइन या अंतःचोल कहते हैं। और आगे के इस वीडियो भाग सात में हम परागकण संरचना भाग दो को अध्ययन करेंगे, जिसके अंतर्गत हम निम्न टॉपिक क्लियर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है परागकण की संरचना भाग दो, जिसके अंतर्गत जो है हम जनन छिद्र के बारे में, पॉलन किट के बारे में, पॉलन एलर्जी या हे फीवर के बारे में और परागण विज्ञान पलाइनोलॉजी के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो पहले हम जनन छिद्र के बारे में अध्ययन करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हमें इसे बहुत ध्यान से समझना है। जनन छिद्र के बारे में बाह्य चोल आवरण में कुछ छिद्र पाए जाते हैं जिसे जनन छिद्र कहते हैं। बाह्य चोल मतलब इक्जाइन, इक्जाइन मतलब पॉलन ग्रेन का बाहरी आवरण में कुछ छिद्र पाए जाते हैं। छिद्र कैसे बनते हैं कि वहाँ पे जो है जैसे पॉलन ग्रेन है, इसका बाह्य चोल है, इसके अंदर इसका आंतरिक चोल है। बाह्य चोल कहीं कहीं बीच बीच में जो है इंटरप्ट हो जाता है, तो यहाँ पे छिद्र बन जाते हैं। इन छिद्रों को क्या कहते हैं? जनन छिद्र कहते हैं। इसी के माध्यम से पॉलन ट्यूब बाहर निकलेगी और ग्रोथ करके जो है या ओवरी तक पहुंचेगी। तो ये जो है जनन छिद्र कहलाएगा। अब इसमें देखते हैं कि डाइकार्ड मोनोकार्ड में कैसे अंतर आता है, किसकी बनी होती है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, यहाँ पर समझ लेते हैं कि जहाँ पर स्पोरोपोलेनिन, हमने पहले बता दिया कि स्पोरोपोलेनिन एक ऐसा पॉलीसेकेराइड पदार्थ है जो कि पाया जाता है इक्जाइन में, जो कि काफ़ी हार्ड होता, हार्ड होता है। तो इसकी अगर अनुपस्थिति हो जाएगी किसमें, बाह्य चोल में, तो वहाँ पे क्या बन जाएगा, छिद्र बन जाएगा। एक लॉजिक है, कॉन्सेप्ट समझना इसको। तो प्रायः द्विबीजपत्री पौधों के परागकणों में तीन जनन छिद्र होते हैं। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, समझना है कि तीन जनन छिद्र किसमें होते हैं, द्विबीजपत्री में, और एक बीजपत्री में केवल एक जनन छिद्र होता है। एक बीजपत्री मतलब एक जनन छिद्र वाला परागकण होता है। तो इस चीज़ समझ में आ गई होगी। परागकण अंकुरण के समय अंतःचोल जनन छिद्र में से एक अतिवृद्धि के रूप में बाहर निकलता है, जिसे परागनली कहते हैं। देखिए जैसे जनन ये है इसका इंटाइन और बाहर इसका इक्जाइन। अब हम देख रहे हैं कि इंटाइन और इक्जाइन कहीं जहाँ पे जो है इक्जाइन इंटरप्ट होती है, जहाँ पे छिद्र बने होते हैं, उसी के माध्यम से जो इंटाइन होती है वह आउटग्रोथ के रूप में ऐसे बाहर निकल जाएगी। ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं रहेगा। तो, तो इस प्रकार से जो है इस आउटग्रोथ को क्या कहते हैं, पॉलन ट्यूब कहते हैं। आगे चलते हैं।
एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसमें रेननकुलस, जो एक पौधा है डाइकाट का है, इसमें जो है पंद्रह से तीस जनन छिद्र देखा गया है। ये चीज़ याद करने वाली चीज़ है। और ये डाइकाट में हम देख सकते हैं कि डाइकाट का ये पॉलन ग्रेन है जिसमें तीन जनन छिद्र यहाँ पे दिखाए गए हैं। ये डाइकाट का पॉलन ग्रेन है, द्विपुष्पत्री का पॉलन ग्रेन है। और मोनोकाट में स्पष्टता के साथ में आप घास के पॉलन ग्रेन में या जितने भी मोनोकाट के पॉलन ग्रेन होते हैं उसमें आप देख सकते हैं कि मोनोकाट के पॉलन ग्रेन में केवल एक जनन छिद्र यहाँ पे दिखाया गया है। तो बात समझ में आ गई होगी डाइकाट मोनोकाट के पोलन, पोलन ग्रेन में क्या अंतर है। और एक एक्सेप्शन जो हमने यहाँ पे बताया है, इस एक्सेप्शन के बारे में भी जानकारी मिल गई होगी। अब हम बात करते हैं दूसरे टॉपिक की पॉलन ग्रेन की संरचना में, वो है पॉलन किट, जो कि कुछ पौधों में पाया जाता है, सभी में नहीं पाया जाता है। जिसमें पाया जाता है वो पौधे कौन से हैं? कीट द्वारा परागित पुष्प। ऐसे पौधे जो जिसमें परागण कीट द्वारा होता है उसमें पॉलन किट पाया जाता है। जैसे कि सरसों में, गुड़हल में क्या होता है, पॉलन किट पाया जाता है। पॉलन किट होता क्या है? तो पॉलन किट क्या है, एक तैली परत होती है। क्या होती है? तैली, स्टिकी तैली परत होती है। पराग कणों का रंग, उनका चिपचिपापन तथा उनकी विशेष गंध इसी परत के कारण होती है। ये बहुत अच्छा टॉपिक है। अब देख सकते हैं, डायग्राम को बनाना नहीं है। पोलन किट का निर्माण एवं कार्य, इसका निर्माण कैसे होता है और इसका कार्य क्या है, देखते हैं। इसमें पॉलन किट का निर्माण करने वाले आवश्यक रासायनिक पदार्थ का निर्माण जो होता है वो टेपिटम कोशिकाओं में द्वारा होता है। अब टेपिटम क्या होती है? टेपिटम जो होती है, हम बता चुके हैं कि एंथर की ये सबसे अंदर की परत होती है, जो कि निर्माण किसकी करती है? पॉलिन किट का निर्माण करने वाले पदार्थ का निर्माण करती है। तो बात समझ में आ गई होगी। पॉलिन किट परागकणों के लिए अत्यंत उपयोगी होता है। इसके निम्न कार्य हो सकते हैं। नंबर एक, अपनी गंध के कारण कीटों को अपनी ओर परागण के लिए आकर्षित करना, पहला कार्य हुआ पॉलिन किट का। दूसरा कार्य है पराबैंगनी किरणों से परागकणों की सुरक्षा करना। तीसरा कार्य है इसका चिपचिपापन के कारण परागकण कीटों के पंखों से चिपक जाते हैं। तो तीन कार्य किसके हैं? पॉलन किट के हैं। परागण में सहायता करना इसका मुख्य काम हम कह सकते हैं एक लाइन में। आगे चलते हैं, है तीसरा टॉपिक, वो है पॉलन पराग एलर्जी, यह कहते हैं पॉलन एलर्जी। तो pollen allergy and hay fever, तो दो रोग इसमें हम बताने जा रहे हैं। पॉलन एलर्जी से ही हे फीवर होता है, ये भी समझ सकते हैं। तो युग, युग्मकोद्भिद तथा टेपिटम की कोशिकाओं द्वारा उत्पन्न प्रोटीन परागकणों के बाह्य चोल में उपस्थित खाली स्थान में भरे रहते हैं। ठीक है, टेपिटम कोशिकाओं या युग्मकोद्भिद की कोशिकाओं से जो उत्पन्न प्रोटीन होता है और परागकणों के बीच खाली स्थान जो होते हैं उसमें भरे रहते हैं, प्रोटीन भरी रहती है। ठीक है, तो ये परागकण जैसे ही नमी के संपर्क में आते हैं, ये प्रोटीन परागकणों के बाहर निकलकर वातावरण में फैलकर मनुष्य में ज्वर तथा अन्य एलर्जी जैसे संबंधित रोग उत्पन्न करते हैं। तो इससे रोग हो गया। और कुछ प्रोटीन पराग स्त्री केसर परा पारस्परिक क्रिया पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन द्वारा उत्पन्न होती हैं तथा निषेच्य वर्तिकाग्र कंपैटिबल स्टिग्मा को पहचानने में सहायता करती है। इसको सरल भाषा में अगर हम समझाएं तो जो कुछ प्रोटीन निकलती हैं, ऐसे कैसे निकलती हैं, जब परागकण जो होता है स्त्री केसर या स्टिग्मा के संपर्क में आता है तब क्या होता है कि एक केमिकल निकलता है, ऐसा कह सकते हैं कि प्रोटीन निकलती है और जो कि ये पहचानने में सहायता करती है कि इसमें परागण की क्रिया होगी कि नहीं होगी। ये पुष्प की पहचान करती है कि इसमें ये जर्मिनेट करके पॉलिनेशन की प्रक्रिया संपन्न करे कि ना करे। इस चीज़ को यहाँ पे कौन डिफाइन करता है, पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन के समय उत्पन्न एक प्रकार की प्रोटीन। इसको अभी हम आगे के टॉपिक में और से समझाएंगे, अभी इतना ही ध्यान दीजिए। इसमें आगे चलते हैं कि जो पराग एलर्जी या हे फीवर होता है या इसका जो है किस पौधों से द्वारा होता है, तो किन पौ, कि कौन से पौधे हैं जो कि हमारे लिए हानिकारक होते हैं और उससे व्यक्ति संपर्क में आने पर बीमार हो सकता है, उसको एलर्जी हो सकती है, उसको फीवर हो सकता है। तो वो पौधे हैं पार्थीनियम, पार्थीनियम हिस्ट्रोफोरस। पार्थीनियम हिस्ट्रोफोरस एक ऐसा पौधा जिसको हम सामान्य भाषा में कहते हैं गाजर घास या कांग्रेस घास कहते हैं। और एक प्रकार का ये एग्जोटिक बीड है। एग्जोटिक बीड का मतलब होता है कि बाहर के देश से आया हुआ एक खर-, खरपतवार है, जैसे अमेरिका से आया हुआ एक खर-, गेहूं के बीज के साथ आया हुआ एक खरपतवार है जो कि भारत में बहुत कॉमनली ये पाया जा रहा, जाने लगा है। और इसके पॉलन ग्रेन जो होते हैं यह उड़ करके व्यक्ति में एलर्जी करते हैं, किसानों को समस्या इसकी डिजीज़ के साथ साथ एलर्जी होती है, ठीक है। और दूसरा पौधा चीनोपोडियम, चीनो देखिए चीनोपोडियम ये पौधा जो है सबने देखा होगा, ये चीनोपोडियम का पौधा है, इसका जो पॉलन ग्रेन होता है वो भी पॉलन एलर्जी और हे फीवर या बुखार के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है मनुष्यों में। और तीसरा जो है वो है ज्वार, जिसको कहते हैं सोरघम बलगर, सबने इसको देखा होगा इस पौधे को, इसे सोरघम बलगर जिसे हम ज्वार कहते हैं, इसका भी पॉलन ग्रेन जो है मनुष्यों में एलर्जी उत्पन्न करता है और हे फीवर उत्पन्न करता है। तो ये प्रकार की हमने जो है सामान्य जानकारी आपको दी। आगे चलते हैं परागुण विज्ञान। परागुण विज्ञान क्या होता है? परागुण विज्ञान का मतलब होता है प्लाइनोलॉजी। इसका मतलब परागकणों की संरचना एवं कार्यकी के अध्ययन की शाखा को हम परागुण विज्ञान या प्लाइनोलॉजी कहते हैं। इसका विशिष्ट अध्ययन N B R I Lucknow और उस्मानिया विश्वविद्यालय, हैदराबाद विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय में किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।